नमस्ते दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि Plane Turbojet की मदद से उड़ती है, चलिए इसका सिद्धांत को समझते हैं। Turbojet engine का मूल सिद्धांत गैस के उच्च गति jet द्वारा उत्पन्न थ्रस्ट है। हवा हवा के इनलेट के माध्यम से घूमते हुए कंप्रेसर में प्रवेश करती है। कंप्रेसर के ब्लेड इसकी गति बढ़ाते हैं और हवा को संपीड़ित करते हैं। यह संपीड़ित हवा इंजेक्ट किए गए ईंधन के निरंतर दहन को सुनिश्चित करती है। दहन हवा और दहन उत्पादों के मिश्रण के दबाव और तापमान को बढ़ाता है। यह गैस मिश्रण नोजल के माध्यम से बहता है, एक पाइप जिसमें उत्तरोत्तर छोटे क्रॉस सेक्शन होते हैं, जिसके परिणामस्वरूप प्रवाह की गति अधिक होती है। त्वरित गैस कंप्रेसर को चलाने वाले टरबाइन को घुमाती है। फिर गैस नोजल के माध्यम से बाहर निकलती है और न्यूटन के तीसरे नियम क्रिया प्रतिक्रिया के नियम के अनुसार यह अक्सर उपयोग किए जाने वाले आफ्टरबर्नर उत्पन्न करती है, जो दक्षता को 50% तक बढ़ा देती है। आफ्टरबर्निंग चैम्बर में गैस मिश्रण में अतिरिक्त गैस इंजेक्ट की जाती है, जिसके परिणामस्वरूप तापमान और दबाव में और वृद्धि होती है और इसलिए थ्रस्ट भी। पहला बड़े पैमाने पर उत्पादित Turbojet विमान मेसरस्मिट दो सौ बासठ था, जिसका इस्तेमाल द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन वायुसेना लुफ्टवाफे द्वारा किया गया था। आज jet engine का व्यापक रूप से सैन्य और यात्री विमानों में भी उपयोग किया जाता है।